आप प्रोग्राम ना प्रायो जग्छे निलकंट पतंग होटल आप प्रोग्राम ना प्रायो जग्छे निलकंट पतंग होटल प्रोग्राम ना प्रायो जब से पहले से बहुत आप चर्चा में रहती है यह क्या होता है कि एक कॉंट्रावर्सी लिखना है कॉंट्रावर्सी लिखना है उसके साथ में गेटब भी ऐसा करेंगे तब ही जाके आप को रेकरगनाईज करेंगे फ्रूम देफर्स्ट जब से आपको देखा है चाहे फोटोग्रापस में देखा है बिलकुल गेटब के लिए बहुत कॉंसे असे शोबाजी आपने अपना ही सवाल का जवाब भी दे दिया है आपने कहा कि जब से पहले से आप मुझे देखते आ अगर जिनको पसंत आए आ गया नहीं आए तो भी ठीक है बट इस वाए यह मेरी परस्नालिटी है यह मेरा राइटिंग है यह मेरे किताबे हैं अगर वो कॉंट्रोवर्शल हो या नहों दिस इस वाट आपने अपने आप हो जाती है जान बुचके कोई कुछ ने कर सकता Up to a point you can do it and it is उसका कुछ जाल्यो या कुछ महत्वन नहीं में समझते हूं Controversy for the sake of controversy उसमें it shows a lack of imagination and intelligence But if you are truthful and your truth creates a controversy then that's a different story Okay Shohbah ji common question जो सबने पूछा भी होगा शुरू कहां से हुआ और कब से रेकागनाईज हूए Shohbah Day as a authentic writer कि इनको पढ़ने जैसा है ये कुछ लिखती है तो कुछ हटके लिखती है कब recognize हुआ ये अगर मैं आपको बता हूँ 40 साल पहले तो और वो सच है क्योंकि जब मैं first editor बन गई थी तब it was about 40 years ago in 1970s और तब से जो मैं लिख रही हूँ या national columns में या मेरे किताबों में या so many जहां पर मैं articles लिखती हूँ यहां पर या दुनिया के लिए तो writing मैं ऐसे अभी समझती हूँ कि vocation सिरफ नहीं है मेरा passion भी है और in every which way मुझे define करता है who has inspired you particular जो आपका way of writing है कही ना कहीं तो होगा क्योंकि बहुत सारे अभी जो कॉलमिस्ट है उनके inspiration है शो भाडे शो भाडे को किसने inspire किया था इस तरह की कॉलम के लिए I like to think to myself also very honestly that it's an original voice मैंने कभी भी ऐसे सोचा भी नहीं है even when I was a very young girl कि मैं किसी और के तरह लिखू मैंने बहुत सारे writers admire किये है दुनिया भर के top writers, columnists admire किये है पर जैसे मैं लिखती हूँ वो मेरी ही आवाज है और किसी और का borrowed voice नहीं है फिर भी फिर भी फिर भी इस सवाल को मैं थोड़ा हटके बूचू आपके पसंदिदा author को है मैं पहले इंटरनेशनल लेवल पर जाओंगा बाद में नेशनल लेवल पर अगर आप इंटरनेशनल लेवल पर गए तो आइकन से की strongest influence जब मैं student थी और मेरे पिताजी मुझे कर में किताबे ले आते थे तो शेक्स्पेर तो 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 शेक्स्पेर में मुझे इतनी दिल्चस्पी कभी लगी नहीं आप इंटरनेशनल पर तो फिलसोफिकल पर तोल्स्टोई के जितने प्लीट राइटर्स जो पूरा एक जैसे सागा वारं पीस जब उन्होंने लिखा वो कम्प्लीट एक्सपीरिंस एमोशनल ग्राफ जो कहते हैं उन्होंने जो दिखाया है और इतने कारेक्टर्स को इतना विवड बनाया है आई फाइं आज आज अज अज जो नॉवलिस्ट और बाकी अगर आज के जो कंटेंप्री राइटर्स हैं इंडिया में अगरा आप मुझे पूछे तो विक्रम सेट और आरके नरायन देर नो बेटर राइटर्स और क्योंकि मैं इंग्लिश में लिखती हूं इंग्लिश में पढ़ती हूं और रिजिनल लैंविजज का इतना जितना कॉंटक्त होना चाहिए वो नहीं हुआ है दिर आज ग्रेट ग्रेट राइटर्स जैसे गुजराथी के लिटरिटर्स हैं और मल्यालम राइटर्स हैं जो अब भी हमें चांस मिल रही है और मैं समझती हूं मेरा ही लॉस है और बहुत रिस्ट्रिक्टिट हो गया है ज़िए ग्रूप रीडिंग इंग्लिश राइटर्ज रहा है इस्वाजी यही बात को मैं थुड़ा अलग ट्रेक्प ले जाता हूं कहीं जई हाइप मिलने की बात होती है अगर हाइप मिलती है जो भी राइटर को ज्यादा तर देखा जाता है कि इंग्लिश लेंग्वेज में जो लिखता है उसको नेशनल लेवल पर हाइप मिल जाती है कहीं ये इंग्लिश आउथर कहीं है इंग्लिश राइटर उनका जो प्रभाव बढ़ा है उससे रिजनल लेंग्वेज के राइटरों को कहीं ना कहीं स्कॉप कहीं दब गया है रियल जो हमारी ओरिजनल आइडेंटिटी थी बिलकुल मैं मेरे पबिशर्स के साथ यही आज बात कर रही थी कि आप लोग अपने खुद के जो रिजनल राइटर्स हैं उनको इतना ही अगर आप इंपॉर्टन्स देंगे और उनको मार्केटिंग और पॉजिशनिंग ऐसे देंगे जैसे इंग्लिश राइटर्स को मिला है यह मैं समझती हूं कि महाश्वेता देवी को नोबेल लिटरिचर प्राइस मिलना चाहिए पर नहीं उनको रेकुटनिशन नहीं मिला है नाशनल लेवल पे रेकुटनिशन काफी मिला होगा तो भी इंटरनाशनल लेवल पे जैसे मिलना चाहिए वैसे नहीं मिला है वो अफ उनकी writing translate नहीं हुई है अब तक और English is a language वो पूरी दुनिया में readers मिलेंगे आपको पर for example मैं इनको कह रहे थी आज की अगर आपके जो top गुजराती writers हैं उन्हें अगर आप Frankfurt Book Fair जो दुनिया का सबसे बड़ा international book fair है उन्हें वहां ले जाएए उनको वहां present करिये ठीक तरह से तो who knows tomorrow उनका भी completely उनका recognition ही बदल जाएगा शोभा जी यहाँ यही इसी बात पर हम बात चाल रखेंगे लिगे वक्त हुआ है चोटे से break अब दरशक मिद्रो शोभा डे हजी तो आ शरू हाच्छ अब ही तो यह अंगड़ाई है आगे और लड़ाई है बहुत सारी बात है गानेंगे लेकिन एक छोटे से break की बाद विरामबाद फरियकवार सौगल शापनू कारेकर मती थी महाँ बात करें आशा आपने शोभा डे साथ है शोभा जी आपने बता कि जो importance मिलना चीए और शायद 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 इसमें बहुत बड़ा रोल हो सकता है publisher का जिनको भी कहीं consciously effort करने पड़ेंगे लेकिन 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 मेरा next question यह एक syndicate का भी allegation जाने माने author उपर रखता है syndicate बनती है एक ring बनती है कोई अच्छा writer या author आता है शूरू होने से पहले ही उसकी career शूरू होने से पहले ही बिल्कुल उसको खतम किया consciously target बना के किया जाता है आप क्या कह रहे हैं it sounds like a bollywood script मैंने यह पहले बार मैंने यह सुना है it seems absurd to me क्योंकि I'll tell you why syndicate बना किने के लिए किसी को suppress करने के लिए writing में या प्रसिद्धी में इतना volume होना चाहिए किसी के लिए आप जो कह रहे है वो time waste है publisher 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 बिल्कुल घेरा हुआ है उस दो चार पांच नामी नामों के साथ नहीं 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 यह बिल्कुल उभरते हुए जो भी writer है उनका भी allegation हम लेके जाते है अपनी प्रत तो बोल दे कि नहीं अगर यही चीज कोई जाने माने किसी writer ने लिखी होती तो वाकाई दा उसको कहीं स्विकर किया गया होता वो वही allegation है जैसे लोग कहेंगे कि हुसेन हुसेन बन गए है क्योंकि उनके पास talent या genius नहीं है पर उन्होंने जैसे लता पर चारज है कि उन्होंने सप्रेस किये है जिन में talent होता है जैसे world-class recognition मिलता है वो syndicate से नहीं बन सकता है you cannot kill someone else's talent you can only enhance your own talent जो अपने में है कोई भी creative आदमी खुद के ओपर focus करेगा किसी और को दबाने के लिए they don't have the time or the energy और जैसे भी आप अगर regional writers के बात करें volumes are so small किसके बात करें Harry Potter की जो किताबे हैं जो worldwide famous हो गई है और उनकी author भी worldwide famous हो गई है वो लाखों में छपती है here we are talking about 1000, 2000, 3000 copies who will bother with 2000, 3000 copies की कोई इतना कोशिश करके suppress करेगा for 1000, 2000 copies which will make the writer how much money आजकल अगर आप if you come to Bombay or even in Amdavaad if you go out for dinner you'll get more money you'll have to spend more money than what an author earns it's it's a completely गलत थेरी है शोभा जी ने बहुत लोगों को क्रिटिक भी किया है किसी ने कुछ लिखा है तो पसंद नहीं आया अपने अंदाज में उसको जाड़ भी दिया किसी इंडिविजल को भी अगर पसंद नहीं आया शोभा जी को या तो कहीं लगा कि this is not fair यह कुछ अनफेर है बिल्कुल जाड़ भी दिया एक अच्छे क्रिटिक के इसाब से शोभा जी खुद जानी जाती है शोभा डे के लिखे हुए हर एक बुक्स हर एक आर्टिकल्स को अगर शोभा डे खुद क्रिटिक करें कैसे कर पाये बहुत मजा आएगा सची बहुत मजा आएगा बिकॉस अगर मेरी जो क्रिटिसिजम है अगर रीडर्स या कोई भी जो पढ़ते हैं वो उसको सीरियसली लेते हैं या रियक्ट भी करते हैं वो इसी लिए कि मुझ में क्रेडिबिलिटी है मैं किसी से पंगा यू ही नहीं लेती मुझे लेके कुछ नकुछ उनसे कुछ लेना है नदेना है So that responsibility अगर आज सोच समझ के if you can fulfill that then that makes your name worthy of even controversy अगर मेरी खुद की खिताबे if I were to critique it मैंने जो कहा आप से मैं अभी भी कह रही हूं कि मुझे बहुत मजा आता मैं अभी भी I'm waiting for next generation next PD की शोभा डे जो मुझे जाड ले जो मुझे जाड ले अभी है with my early books अभी भी मिलता है but that's that's okay if कोई भी अपने आपको इतना महान समझने लगा that I am beyond criticism I am perfect that person shows his or her own mediocrity कि आप छोटे दिल के हैं कि सब के बारे आप क्रिटिसाइज कर सकते हैं पर आप खुद के बारे में सुन नहीं सकते हैं वर्ड नहीं बताया आपने क्या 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 करना चाहेंगे critics अपनी खुद की जो on talent को कैसे क्योंकि मुझे वो word चाहिए वो sentence ही है शोबा जी के जो और किसी लोगों के लिए आपने इस्तेमाल की है वो मुझे सोचना पड़ेगा I can't give it to you like this in an instant अगर मैं मेरे laptop के सामने होती और आपने ये मुझे सवाल पूछा नहीं होता तो मैं जरूर I can think better when I'm writing टाइटल में S का बहुत ही महत हो रहा है क्या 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 बात क्या है अच्छा लगता है उसका साउंड भी अच्छा लगता है मेरे लिए लगी भी रहा है मेरा खुद का नाम भी से शुरुबात है सूपरस्टिशन भी ऐस से शुरुबात है इस अनल्फबेट का जो कहते हैं कभी कभी कि लोगों को किसी से ऐसे दिल्चस्पी होती है या अट्राक्शन होता है कोई लोगों को could be a some gemstone या ऐसे कुछ मुझे ये स स देखनें भी अच्छा लगता है और उसका sound भी बहुत अच्छा लगता है इसको क्या कहा जाए सूपरस्टिशन कहा जाए बाकी क्या-क्या है ऐसे सूपरस्टिशन की जिसमें बहुत ही बिलिव करते हैं blindly this is not blind belief it's just something कहिए eccentricity है क्योंकि मैंने जब से even मैंने मैं Stardust जब शुरू किया था या उसके बाद सुसाइटी खोला था फिर मेरी जो किताब खोली उसके बाद सब में सब that was at that time was coincidence था उसके बाद मैंने सोचा क्यों नहीं it's something that I like I like the name I like the sound so उसके बाद I stuck to S but एक मैंने किताब ज़रूर लिखी है कुश्वन सिंग जी के साथ को एडिट की थी वह एस से नहीं शुरूआत हुई उसकी उसकी अंसर्टन यह जो जो कि अभी वो कह रहे हैं रिवाइब करेंगे वापस उसको अपडेट करना है चाहते हैं अगर अपडेट करेंगे तो जरूर करेंगे पर उसका टाइटल बदलेंगे उसको एस से शुरूआत करेंगे कि अगर कोई भी चीज पर कुछ लिखता है उसकी इंपेक्ट सोसाइटी पर होती है कोई ऐसा ऐसा हाथसा जो आपके साथ बनाव आपने लिखा और इंमीडियेट इंपेक्ट आपको देखने मिला हो ऐसा कोई बॉलाइजिए यह वेग विख्वाइट रिसेंटली इन फास्ट आपको बहुत बंबे में बहुत कॉंट्रावर्सी में थे और उनके जो मेथर्ट से बंबे में वहां बहुत चर्चा चल रही थी और काफी जैसे कहते हैं कि बंबे जल रही थी और उनके बारे कोई कुछ तब उन्होंने कहा कि मैं एक ही ऐसे व्यक्ति को वो इंटर्यू देना चाहता हूं और वो जो फर्स्ट इंटर्व्यू राश्ठाकरी निया जिसमें मैंने उनको पूरा प्लाटफॉर्म दिया था मैंने बहुत सारे उनको प्रशन पूचे थे अबाउट इस पॉलिटिक्स उनके जो रिलेशन्शिप है वेदर इस वेट बाड़ा साहिब और उद्धव या मराथी मानुस के बारे और उनने बहुत फ्रैंक्ली और जवाब भी देते उसका जो इमेडिया इंपक्ट हुआ मीडिया में और पूरे इंडिया को पता चला कि यह राज थाकरे का माइंड क्या है और उसके बाद जो बंबे में जो कुछ रह परकॉशन हुए, some of it was very positive, I would say उसका डिरेक्ट इंपक्ट उस वक्ट मुझे, I realized कि आजकल मीडिया की जो रोल है वो बहुत ही responsible role है, हमेशा थी, पर today with, especially with television or print media competing in a way for, क्या कहते हैं, scoops or TRPs and breaking news वगेरा वगेरा, sometimes some journalists can get carried away and be a little irresponsible, sensationalist value के लिए है आश्रोबा जी, वक्त हुआ है छोटे से ब्रेक का अधर सक भी दरो, मरिये छेक नानकडा वीराम बाद विरामबत फरीएक और स्वागर शापनों वाद कर रहा है छापने शोभाडे सादे, शोभा जी, आपने ब्रेक से पहले बताया कि मीडिया का बहुत ही एक important role है, जिसमें आपने बहुत ही सोच समझ के कहीं दबी आवाज में ये भी बोल दिया कि electronic media और print media कहीं पे बिलकुल fight और बिलकुल war चल रहा है, electronic media वाले बोलते हैं कि हम जो दिखाते हैं, दूसरी दिन आप पूरा डाल देते हो, ज्यादा तर, ज्यादा तर, ज्यादा तर, print media से कई लोग, ये मेरा सीधा सवाल है और मैं चाहता हूँ कि आप इसका मुझे first answer देंगे, print media के कई लोग electronic media में आये हुए, दोनों की chemistry अलग है, बहुत जाने माने चेहरे हैं, जो एक वक्त अपनी print media में बाश्या हुआ करते थे, लेकिन जब electronic media में आये हैं, उन्होंने अपनी सोच नहीं बदली, अपना तरीका नहीं बदला, कहीं जाके, लोग भले उनके मुँपे नहीं बोलते हैं, लेकिन वो कहीं ना कहीं electronic media में fit नहीं हो रहे हैं, आप उनके नाम लेना चाहते हैं कि guesswork पे ही रखें, मुझे बिलकुल पूशी होगी, कि आपके अंदाज में आप उनका जवाब देंगे ही देंगे, मैं समझती हूँ कि जो जिनके बाद आप कर रहे हो गए, शायद कर रहे हैं, जो I'm familiar with them, क्योंकि वो उनका visibility भी वैसे ही है, राजदीप सदेसाय, आजकल तो बर्खा, सागरीका, ये print और electronic दोनों में dominate कर रहे हैं, कोई समझेंगे कि उनका TV में उनके लायक, उनका telegenic presence नहीं है, पर what is supporting maybe them, इसकी जो इसकी जो इसकी जो इसकी जो इसकी जो प्रिंट में उनकी popularity है, वो थोड़ी सी, थोड़ी बहुत spill-over होती है, अगर आप उनके columns पढ़ते हैं, और वो जो कह रहे हैं, वो आप मानते हैं, या डिसग्री करते हैं, पर पढ़ते जरूर हैं, तो वो तेलेविशन पर क्या कहना चाहेंगे, कैसे चाहेंगे, is important also, it's important, पर टेलेविशन के जो स्टार्स हैं, वो आलग हैं, and it'll always be like that, पर मैं समझती हूँ कि कमपाटिबल मीडियम हैं दोनों, और को एक्जिस्ट कर सकते हैं, और टेलेविशन के जर्नलिस्ट भी आजकल कॉलम्स लिख रहे हैं, and it's fine, ऐसे competition रहनी चाहिए, it's good. शोभा जी, भõत सारे ऐसे चहरों को electronic मीडिया ने सामने से बुला दिया है, शोभा डे को किसी ने बूलाया नहीं है, या कोई अपने competition में उनको रखना नहीं चाहते दरते, क्या बात है, क्यों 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 शोभा जी को electronic में अभी तक अभी तक वो चांस नहीं मिला नहीं मैंने चांस लिया नहीं है विकोज इस वेरी टाइम कंजूमिंग वेरी डिमांडिंग मेडियम और मेरे बहुत-बहुत राइटिंग के कमिट्मेंट्मेंट्स हैं मैं पब्लिशर भी हूँ, I'm commissioning authors और जब मैं कोई भी panel discussion में उपस्तित होती हूँ पार्टिसिपेट करती हूँ तब मैं सोच समझ के करती हूँ कि I could be on television every evening बग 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 इस शुपर इस शुपर इस शुपर इस शुपर, I don't want to do it मैं बहुत selective choosy हूँ और जो commitment लगती है television, जो discipline लगता है वो बहुत अलग type कर discipline है मेरे परिवार, मेरे जो responsibilities, family responsibilities है, मुझे आके कहते हैं, can you commit 56 weeks, can you commit 13 episodes with 26 episodes every Friday or every Saturday, I cannot do it, मुझे मैं करना ही नहीं चाहती as and when I can do it, मेरे हिसाब से, have you got any offer previously, countless, even yesterday there was an offer that's come to me, which I am considering because it's something that I can shoot 4 days in Delhi, 3 days in Bombay, finish 13 episodes and wait for the next season, I cannot commit that time that every Friday I'll be in a studio shooting a program और topicality बहुत important है, वो मैं भी समझती हूँ, और मुझे ये सिरफ जो talk shows हैं, जो अपने celebrity friends को बुलाओ और उनके साथ बातचीत करो, I don't want to do it और अगर opinion based, अगर कोई भी program हो, issue based program हो, तो उसमें topicality बहुत जरूर है, you cannot bank those episodes, you have to do it on that Friday and that's a luxury I don't have पॉलिटीशन के बारे में बहुत सारा अपने कभी कभी लिखा है, बवन डर भी बहुत मच चुका है, secularism एक word बहुत चला था, वक्त के जाने के बाद धीरे धीरे कहीं वो बगसे में भी चला गया, जो दिखाई देता है, majority of it is pseudo-secularism क्योंकि secularism का actually true meaning कोई इतने गहरे पंसे गया ही नहीं है, अनलाइस किया नहीं है, यह ऐसे एक शब्द हो गया था, जो trendy, fashionable, cool शब्द हो गया था, जो सब लोग उसको wholesale इस्तमाल कर रहे थे, because it was, it suited everybody. Secular is to be aware, to be informed, to make your choices in a free environment, whatever those choices are, you have to respect those choices, whether you like that person's religion or politics, you have to respect it in a democracy, to me that is true secularism is freedom of choice. मेंबर और पार्लामेंट्स ने अपने बढ़ा दिये वेतर, मैंने बहुत लिखा है उसके बारे बहुत कामेंट भी किया है, क्योंकि आपने अंग्रेजी में लिखा है, यह गुजरादी चैनल है, इसलिए मैं वही जो आपकी सोच है, आपके थोट से, वो डिलिवर्ड क्युजरादी है, तो, चैनल हो आपकी सोच है, यह गुजरादी कर रहे हो। के बारे बात करें हैं दिमांड करें हैं अतने घर में भी अगर खिसे ने सम एवन था राइवर वो इन जया राइवर आप दिन्वारी में ज़रूर पूछेंगे वाट आ यू दुएं अप्रे अप्रे रह रहे हों आपका इंड है क्या है सब पूरी इंडिया देख रही है पार्लिमें क्या चल रहा है क्या नौतंग की चल रही है instead of parliamentary debates what we are saying is gundagiri they're throwing mics at each other chairs and chappals at each other this is the caliber of people we can't blame we have voted them ये गलती हमारी है तो ये ही गलती we can also upturn that decision if we raise our voices as citizens हमारे जो electorate है बहुत passive electorate है वो इतना भी नहीं समझ पा रहे है कि democracy में जो आवाज each citizen को दी है हमारे सब नागरीकों को एक आवाज दी है अगर वो वो आवाज किसी को सुनाई दे नहीं रही है क्यों क्योंकि हम बोली नहीं रहे है we took it so passively वो लोग I call them the new maharajahs on television जब मुझे पूछा था वो new maharajahs क्या maharajahs से भी अच्छे उनकी lifestyle है अगर आप दिल्ली में जाएं सबसे बड़े बंगले उनके हैं सबसी गाडिया उनके हैं सब citizens taxpayers हम लोग उनको subsidize कर रहे हैं वो हमारे लिए क्या कर रहे हैं they are called public servants servant I am underlining वो हमारे service में हैं वो ऐसे उनका जो behavior है it's as if we are there to make them richer and we are doing it without any protest तो मुझे बहुत नाराज मैं इस लिए हो रही हूं कि you and me and thousands and millions of Indians if we had protested इतने हिम्मत से इतने record time में they would not have passed this जैसे के और कुछ priority नहीं है हमारे soldiers के पास they don't have banduk Bombay police के पास bulletproof jackets नहीं है वो सिरफ एक हाथ में डंडा लेके terrorists से लड़ाई कर रहे हैं उनके लिए government के पास पैसे नहीं है हमारे बच्चे मर रहे हैं भूक से कश्मीर में क्या हो रहा है माउ इस attack से क्या हो रहा है instead of allocating funds for that वो खुद को अमीर बनाने के लिए और देश को लूटने के लिए पेहाय किया I find it disgraceful shameful last question दरेंद्र मोदी को hardliner कहा जाता है जी शोबा जी का क्या special comment क्योंकि बहुत सारे से नेताओं के लिए आपने कुछ दरेंद्र मोदी के लिए ना आज तक कुछ लिखा है बहुत सारा लिखा है बहुत बाते भी किये हैं उनके बारे बहुत लौक कम बहुत कम पर के डूब को न है टूब की रेचला के सूपर हीरो है और अगरोजान परीन उनस सूपर हीरो भी ब्राइंद एम्बास हीरो यह सभा द्रिक बीस्तर के से लिये हैं जो अमिता बचिन जी है जो रिंगं न mister और रोटला खा रहे हैं, आके और चर्का गुमारे हैं, very good, excellent. गुजरात में प्रोग्रेस जो हो रहा है, we can all see it and we acknowledge it. पर उनकी जो पॉलिसी हैं, उनके जो आपने उनको कहा, हार्ड लाइनर जो है, वो उनके तरीके से वो चला रहे हैं और उनके स्टेट में उसको कुछ, किसी को तकलीफ नहीं है. So, who am I to criticize it? It's up to the people. I may not agree with it, but I don't live in Gujarat. शोभा जी, अन्त में, नॉर्मली ये शुरुआत में होता है, लेकिन मैं अन्त में ये आपको पूछ रहा हूँ. शोभा जी की पहचान, चाहे स्टेज पे, टीवी स्क्रीन पे, कोई अपने कॉलम में, जिस तरह से देता है, अपने हिसाब से देता है. शोभा जी को अपनी पहचान के बारे में 5 सेंटेंस बोलने हो, कि शोभा डे ये है, शोभा डे ये है, कौन से 5 स्टेट्मेंट में आप शोभा डे को इंटोर्यूस करेंगे? First sentence, Shobha Day दुनिया की सबसी अच्छी माँ बनना चाहती है अगर मैं चाहती हूं मैं कह रहे ही रही कि मैं हूं That's my first top priority Shobha Day का राइटिंग कभी बॉरिंग नहीं होता है आप अग्री करें या नहीं पर बॉरिंग तो नहीं है Number 2 Number 3 Shobha Day उसके देश के या दुनिया के, that's too wider of field, महिलाओं के लिए कुछ न कुछ, कुछ न कुछ न कुछ नहीं, बहुत कुछ करना चाहती है और करेगी भी, and that is my commitment to my own gender, that's number three. Number four, I would also like to show by day, अगर आप आज के जो, Indian youth, more than 60% is under 30, as you know, अगर उनके लिए कुछ भी ऐसे inspiring, through my work, through my writing, ऐसे कुछ भी मैं कह सकूँ, to make them better Indians, more successful as Indians, proud of their country, I would say कि मैंने कुछ किया है, That's number four, and finally, I would like the world to know कि शोभा डे खुद एक बहुत बहुत प्रावड इंडियन वुमन है. Thank you very much, शोभा जी, आख इस शोभा में आने के लिए बहुत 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 शुक्रिया. दर्शक बिदरों आती वात शोभा डे साते नी, मने ख्याल छे के एटलू डेफ्थ छे, 27 मिनिट्स कदाच खुलाववा मां, परन्तु सची नीजें, पहला ज बोलती, कदाचे पीच पर सेट पन थे जाये छे, परन्तु डेफिनेटली, घणी बदी वातों बाकी छे, आव आती दी साते, त्यासुजे रजाबशन, नमस्कार, थैंक यूरी मिस्ट, थैंक सेलाव ने,